Welcome back. आज के इस वीडियो में हम लोग IGNOU BCA first semester के BCS-012 basic mathematics के Assignment 2021-22 के क्वेश्चन नंबर 6 को डिस्कस करने वाले हैं, जो कि आपसे क्या कह रहा है, check the continuity of the function f x at x equals to 0। और f(x दिया गया है आपका mod of x upon x when x not equals to 0 and 0 when x equals to 0। ठीक है, यानी कि आपकी f(x की वैल्यू जो होगी वो मॉड एक्स अपॉन एक्स होगी जब x not equals to 0 होगा, और f(x की वैल्यू 0 होगी तब जब x की वैल्यू 0 होगी। ठीक है, तो हमें कंटिन्यूटी चेक करनी है। तो कंटिन्यूटी के लिए क्या कंडीशन होती है, देखिए कंटिन्यूटी के लिए कंडीशन होती है जो पर्टिकुलर पॉइंट पर आपसे पूछी जा रही है, यानी कि a की वैल्यू जो है, तो यहाँ पर हम लोग क्या बोलते हैं कि f ऑफ ए की जो वैल्यू होगी वो लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट के बराबर आनी चाहिए। ठीक है, अच्छा, तो यानी कि हमारी जो कंडीशन होती है फॉर कंटिन्यूटी के लिए, फॉर continuity of a function क्या होती है, f ऑफ ए की वैल्यू हमारी एल एच एल और आर एच एल इनके बराबर होनी चाहिए। ठीक है, तभी ये हमारा फंक्शन जो होगा वो कंटिन्यूअस होगा। ठीक है, अच्छा, अब हमारे केस में क्या है, ए की जो वैल्यू है हमारे केस में क्या है, 0। ठीक है, तो यानी कि लेफ्ट हैंड लिमिट भी और राइट हैंड लिमिट भी 0 आनी चाहिए। ठीक है, अच्छा, अब ये लेफ्ट हैंड लिमिट कैसे निकालते हैं, तो देखिए लेफ्ट हैंड लिमिट की बात करें तो लेफ्ट हैंड लिमिट में होता क्या है कि आप क्या करते हैं कि limit x tending to a minus करते हैं, f ऑफ एक्स कर लेते हैं। ठीक है, और इसी को हम लोग क्या लिख लेते हैं, limit h tending to 0 f of a minus h कर लेंगे। ठीक है, अब हमारे केस में a की वैल्यू कितनी है, 0, तो यहाँ पर हमारा कितना हो जाएगा, limit h tending to 0 f of 0 minus h हो जाएगा। ठीक है, अब 0 माइनस एच का मतलब माइनस एच, तो यानी कि हम लोग कह सकते हैं कि हमारा जो फंक्शन बन गया वो limit h tending to 0 f of minus h. ठीक है, तो f ऑफ माइनस एच यहाँ पर x की वैल्यू नॉन जीरो है। ठीक है, तो नॉन जीरो के केस में हमारा क्या है, f(x की वैल्यू। ठीक है, यानी कि मॉड एक्स अपॉन एक्स। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, Limit h tending to zero, यहाँ पर क्या हो जाएगा, मॉड x मतलब x की जगह कितना, minus h upon minus h, ठीक है। मॉड माइनस एच की वैल्यू क्या आ जाएगी, एच, है ना। तो यहाँ पर हम लोग कर सकते हैं limit h tending to zero h upon minus h, h से एच कैंसिल, तो कितना आ जाएगा आपका आंसर, माइनस वन, ठीक है, which is not equals to f of a. यानी कि हम यहीं से कह सकते हैं, यहीं से हमारा कंक्लूजन निकल के आता है कि हमारा जो फंक्शन होगा वो डिसकंटिन्यूअस होगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर एफ ऑफ ए की वैल्यू जो है वो लेफ्ट हैंड लिमिट के बराबर नहीं है, ठीक है। अब हमें आगे राइट हैंड लिमिट चेक करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अगर सपोज आपने राइट हैंड लिमिट पहले निकाली होती, ठीक है, और उसमें राइट हैंड लिमिट ही बराबर नहीं आती, तब आप लेफ्ट हैंड लिमिट नहीं चेक करते, ठीक है। अब हमारे केस में क्या है, हमने लेफ्ट हैंड लिमिट निकाली और एफ ऑफ ए की वैल्यू निकाली, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, एफ ऑफ ए और एल एच एल की वैल्यू ही मैच नहीं कर रही है, तो हम यहीं से कह सकते हैं कि हमारा जो फंक्शन है वो डिसकंटिन्यूअस है, ठीक है, at x equals to zero पर। अच्छा, तो यानी कि हम लोग क्या कह रहे हैं कि because f of a not equals to L H L, ठीक है, therefore we can say that function is not continuous, या फिर हम लोग कह सकते थे डिसकंटिन्यूअस, ठीक है, at x equals to zero पर, ठीक है। बस यही हमें दिखाना था कि हमें चेक करनी थी उसकी कंटिन्यूटी। आई थिंक आपको प्रॉब्लम क्लियर हो गई होगी। अगर आपको फिर भी कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट्स बॉक्स में लिख सकते हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा ये हमें कमेंट करके बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें, और हाँ, बेल आइकन पे क्लिक करना ना भूलें ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। Thank you.